सुप्रभात बच्चों, गुड मॉर्निंग क्लास। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, मैंने आपको बताया था, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते कि आपका टेस्ट है, राइट? आपका पीरियडिक वन है तो वो कब है? वो अगस्त में है, राइट? तो उसके लिए चैप्टर्स मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन से चैप्टर्स आएंगे। Chapter one, chapter two, chapter three, fourth नहीं आएगा, chapter five and chapter six. ये आपके पांच चैप्टर आएंगे आपके पीरियडिक टेस्ट में, राइट? तो उसकी रिवीजन के लिए हम हर रोज़ उसका थोड़ा थोड़ा रिवीजन करेंगे। तो उसके लिए आज मैं एक WORKSHEET है वो हम डिस्कस करेंगे। WORKSHEET मैं आपको बताऊंगी, इसके कुछ क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको बताऊंगी, कुछ मैं आपसे कहूंगी कि आप उन्हें ढूंढ के लाइएगा और गूगल मीट पर हम पूरी WORKSHEET फिर से डिस्कस करेंगे, ठीक है? तो हम शुरू करते हैं। Let's get started. Which animal can see things only in black and white? कौन सा जो एनिमल है वो चीज़ों को ब्लैक और वाइट में ही देख पाता है? आपको टिक करना है जो भी आंसर होगा, ठीक है? विच ऑफ द फॉलोइंग, ये मैं आपसे गूगल मीट पर लूँगी ये टेस्ट, ठीक है? Which of the following does not warn other animals of danger? इनमें से कौन सा एनिमल है जो दूसरे जानवरों को वार्न मतलब था चेतावनी देना, बताता नहीं है डेंजर के बारे में। ऑप्शन है बर्ड्स, लंगूर, बैट्स या dolphin. Which animal are not seen in winters? कौन सा जो एनिमल है वो विंटर्स में नहीं देखते हम? बर्ड्स विंटर्स में देखते हैं या नहीं देखते हैं? लंगूर्स, लिजर्ड्स, ठीक है। Where is Jim Corbett National Park? Jim Corbett National Park कहाँ पे है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की एक बहुत खासियत मैं आपको बता देती हूँ। जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है वो इंडिया का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है। क्या नाम है? जिम कॉर्बेट जो नेशनल पार्क है वो इंडिया का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है। वो कहाँ पे है? वो उत्तराखंड में सिचुएटेड है, ठीक है। इसी तरह से आपको सारे आंसर्स फाइंड करने हैं और उनको मार्क करना है, right. Next, where is Ghana National Park? Ghana National Park कहाँ पर सिचुएटेड है? एक चीज़ याद रखिएगा, घाना नेशनल पार्क तो आपको लिखना ही है कि वो कहाँ पर सिचुएटेड है। उसके बाद जो घाना नेशनल पार्क किसी चीज़ के, किसी एनिमल, किसी बर्ड के लिए फेमस है, वो आपको लिखना है कि वो किस बर्ड के लिए या फिर किस एनिमल के लिए फेमस है। हम आपकी जब गूगल मीट लेंगे, गूगल मीट में शायद आप शाम को लूँगी या फिर दोपहर में लूँगी, जब भी आपको टाइम बता दिया जाएगा तो आपको बताना है ये सारे आंसर्स, राइट। राइट, ट्रू और false. Most of the birds can move their eyes. जो जितने भी बर्ड्स होते हैं वो अपनी आईज मूव कर लेते हैं? मेरे हिसाब से तो नहीं करते, वो अपनी नेक मूव करते हैं। कुछ बर्ड्स जो होंगे वो, अब आप बताएंगे कि क्या नाम है, जितने भी बर्ड्स हैं वो अपनी आई मूव करते हैं या नहीं करते, ठीक है। नेक्स्ट है animals can see more colours than humans. जो ह्यूमन एनिमल्स जो हैं वो ह्यूमन से ज़्यादा कलर देख पाते हैं।
ट्रू और फॉल्स बताना है आपको, ठीक है। Dog know if another dog has come into their area by movement. जो डॉग है वो दूसरे डॉग का पता लगा लेता है कि कोई उसके एरिया में आया है। ये तो हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, इसका आंसर तो आपका बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए। Sloths live for about twenty year. जो स्लॉथ होते हैं वो कितने बीस साल तक जीवित रहते हैं। Animals that are awake at night can see things only in black and white. जो एनिमल्स रात को उठते हैं मतलब जागते हैं, क्या वो सारी चीज़ों को ब्लैक एंड वाइट में ही देखते हैं? बताइएगा ये ट्रू है या फॉल्स है, right. Next, a tiger roar can be heard up to six kilometre. जो टाइगर है वो दहाड़ता है ना, रोर मतलब दहाड़ना, तो जो टाइगर है वो दहाड़ता है तो उसकी जो दहाड़ है वो छः किलोमीटर तक हम सुन सकते हैं। अब ये ट्रू और फॉल्स बताना। A mosquito find us by our smell और हीट ऑफ our body. जो मॉस्किटो है वो मॉस्किटोज जो होते हैं वो हमें फाइंड कर लेते हैं हमारी स्मेल से और हमारी बॉडी की हीट से। क्या ये ट्रू है फॉल्स है? हाँ, मेरे अकॉर्डिंग तो ट्रू है कि मॉस्किटो हमारी बॉडी की हीट से हमें फाइंड कर लेते हैं। A snake can hear vibration on ground. Basically जो स्नेक होता है बच्चों वो सिर्फ वाइब्रेशन ही सुन पाता है, वो उसके अलावा कुछ नहीं, मतलब वो उसे सुनाई नहीं देता, वाइब्रेशन ही महसूस करता है। Hunting is allowed by national parks. National parks allowed करते हैं हंटिंग? आई थिंक नहीं करते हैं, बाकी आप बताइएगा। Animal senses the approaching danger and behave in strange manner. जो अगर उनके आसपास कोई खतरा आ रखा होता है एनिमल्स के आसपास तो वो उसे सेंस कर लेते हैं और एक अलग से मैनर में वो उसको बिहेव करते हैं। Fill in the blanks with appropriate words given the box. इसी तरह का आपको कोई आपका टेस्ट आएगा तो अच्छे से ध्यान से ये WORKSHEET जो है ये करिएगा, ठीक है। एक एक नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। देखिए ये बॉक्स दे रखा है, इसमें अलग-अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं, आपको इनकी हेल्प से इस फिल इन द ब्लैंक्स करना है। As the ant move they leave their dash on the ground. जैसे एंट मूव करती है तो वो अपने किस चीज़ को ग्राउंड पे छोड़ देती है। <clears throat> Next, dash can find you by the smell of the body. कौन ऐसी चीज़ है जो तुम्हारी स्मेल से तुम्हें फाइंड कर लेता है? Some birds like kites, eagles, vulture can see times as far as we can see. जो काइट है, वल्चर है, ईगल है, वो कितने गुना हमसे ज़्यादा देख पाते हैं, मतलब ऊंचाई पे उड़ते हैं ना वो तो हमसे ज़्यादा ही देख पाते हैं, तो कितने टाइम्स वो हमसे ज़्यादा देख पाते हैं। Dash looks like a bear and sleeps for about seventeen hours a dear, a day. Bear की तरह दिखता है और सत्रह घंटे दिन में सोता है। कौन है ऐसा?
नेक्स्ट है आपका स्लॉट्स होते हैं वो। नेक्स्ट है आपका people who kill animal are called dash and dash. जो पीपल, जो लोग एनिमल्स को हंट करते हैं, मारते हैं, उनको क्या बोलते हैं? Dash can not see as many as colours human can. कौन ऐसी चीज़ है, कौन ऐसे जानवर है जो हाँ, ह्यूमन से ज़्यादा कलर नहीं देख पाते? Animals with big ear can hear the dash of the sound. जो एनिमल्स होते हैं जिनके बड़े कान होते हैं वो किस, उनका जो साउंड हियर करने की कैपेसिटी होती है वो क्या होती है? Animals can have their dash for communicate. Animals के पास क्या ऐसी चीज़ होती है जिससे वो कम्युनिकेट करते हैं? लाइक ह्यूमन बींग्स कम्युनिकेट कैसे करते हैं? अपने फेस से भी वो एक्सप्रेस कर देते हैं, ह्यूमन बींग्स अपने बोलने से भी कम्युनिकेट करते हैं, हाथों से भी कम्युनि मतलब हाथों से भी इशारा करके कम्युनिकेट करते हैं। ऐसे ही जो एनिमल्स होते हैं वो कैसे वार्तालाप करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। Snakes do not have dash ears. जो स्नेक्स होते हैं उनके कौन से ईयर्स नहीं होते हैं। Dash are the protected area where nobody can hunt animals और डिस्ट्रॉय द जंगल। कौन सा ऐसा एरिया होता है जहाँ पर जो एनिमल्स हैं उनको हंट नहीं कर सकते और जंगल को हम डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं, right. Next, what senses do the following animals use to find their food. इनमें से कौन सी सेंसेस हैं जो एनिमल यूज करते हैं अपने फूड को फाइंड करने के लिए? ऑन ऑप्शंस हैं आपके, क्वेश्चन है आपका, डॉग कौन सी सेंस यूज करता है? Ant, snake, eagle, tiger, mosquito. Next, match the following picture of the animal on the right with the description on the left. We can find its female by her smell. जो ये है, ये जिनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जो अपनी फीमेल को उसकी स्मेल से फाइंड कर लेता है? ये आपको बताना है कि कौन सा है ऐसा चीज़ है जो अपनी फीमेल को उसकी स्मेल से ही फाइंड कर लेता है। नेक्स्ट है, it turns its head to see around. अपने जो सर है, उल्लू होता है, आउल होता है, जो अपने सर को ऐसे पूरा घुमा लेता है ताकि वो चारों तरफ देख सके। It can feel vibrations on ground. तो आप मैच द फॉलोइंग कैसे किया करें, बेसिकली देखिए, आपको मान लीजिए इसका आंसर नहीं पता है, it can find its female by, और पता है, मान लीजिए नहीं पता है आपको, इसका आंसर नहीं पता है, it can find its female by her smell, आ, लेकिन आपको इसका पता है, it turns its head to see around, तो ये तो आउल है, उल्लू है, right. It can feel the vibrations on the ground, vibrations को फील करता है ग्राउंड पे। कौन सा है? स्नेक है, राइट। तो इसका हो गया आउल, इसका हो गया snake. It can make different sounds to give messages to other animals. ये कौन सा है? ये है आपका डॉल्फिन। डॉल्फिन अलग अलग तरीके के मैसेज देती हैं। बचा क्या है इसमें? बचा क्या है? क्रोकोडाइल से बचा है, और इसे हम इसे मैच कर देंगे, राइट। इस तरह से आप अपने मैच द फॉलोइंग कर सकते हैं।
Many animals killed and their parts are sold. Match the following animals with the part. देखिए एलिफेंट है, एलिफेंट है और उसका पार्ट कौन सा टस्क उसका सोल्ड होता है, उसके जो दांत होते हैं वो सोल्ड होते हैं। राइनोसोर्स, वन हॉर्न राइनोसोर्स होते हैं तो उनके हॉर्न्स हम सेल आउट कर देते हैं। वैसे ही आपको डियर का बताना है, डियर का हमने बहुत बार बात की है, मस्क, मस्क होता है, कस्तूरी बोलते हैं उसे, राइट, जिसमें से बहुत अच्छी सी स्मेल आती है, ठीक है। परफ्यूम वगैरह ये इन सब बनाने के लिए हम, अ, मस्क को हम सेल कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है categorize the following things on the basis of their smell as good और बैड। देखिए गार्बेज, गंदा कूड़ा है, फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स की कैसी अच्छी स्मेल आती है, रोटन फूड है, गंदी स्मेल आएगी। कॉफ़ी, अब देखिए स्मेल भी डिफर करती है। कॉफ़ी, किसी को कॉफ़ी पसंद नहीं है तो उसे कॉफ़ी की स्मेल अच्छी नहीं लगेगी, और किसी को कॉफ़ी पसंद है तो उसे कॉफ़ी की स्मेल अच्छी लगेगी, राइट। तो ऐसे ऐसे अलग-अलग चीज़ें हैं। नेक्स्ट है आपका गुड स्मेल और बैड स्मेल आप यहाँ लिख देंगे। Give reasons for the following behaviour of the animals. As way as you walk past a sleeping dog it ear shut up at once. जैसे आप किसी सोते हुए कुत्ते के पास से गुजरेंगे तो तुरंत आप क्या देखेंगे कि कुत्ते के कान एकदम से खड़े हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? You are eating the playground, आप क्या कर रहे थे, खाना खा रहे थे प्लेग्राउंड में, अचानक से एक ईगल आएगा और सडनली आपकी रोटी को छीन के ले जाएगा और आप रोना धोना शुरू कर देंगे। ऐसा क्यों होता है? जो डॉग होता है वो इधर उधर सूंघता रहता है। इसके बारे में हमने बताया था कि अगर दूसरा कोई डॉग उनके एरिया में आ गया तो उसका पता लगाने के लिए वो इधर उधर सूंघते रहते हैं। Sea animals suddenly behave in different manner. जो सी एनिमल्स होते हैं डिफरेंट मैनर्स में रिएक्ट करने लग जाते हैं जब कोई अर्थक्वेक, कोई सुनामी, ऐसा कुछ उनके ऊपर खतरा आने वाला होता है, right. Birds move their neck very often. और जो, जो जानवर होते हैं वो इधर उधर, पक्षी जो होते हैं अपनी गर्दन को इधर उधर मुड़-, घुमाते रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो आई है, उनकी आई बॉल है, उसको नहीं घुमा सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है name, names of some animals are given below. Make sure smiley in front of animals that you can see various colours and frowny in front of animals that can see only black and white colours. यहाँ पर बहुत सारे एनिमल्स के, एनिमल्स दिए हुए हैं, ठीक है। अब जो एनिमल्स ब्लैक एंड वाइट में देखते हैं उसको आपको ऐसे ऐसे सैड, सैड स्माइली बनानी है, फ्राउनी। और अगर जो एनिमल्स कलर्स देख सकते हैं उनको स्माइली स्माइली फेस बनाना है, ठीक है, ये आप करिएगा। Difference in sleeping time of animals. Sleeping time different है हर एनिमल का, कुत्ते का अलग है, कुछ स्लॉथ जो हमने बात करी वो 17 आवर्स अ डे स्लीप करता है, तो उसके बारे में आप लिखिएगा। Alarm calls given by different animals. अभी हमने बताया कि जो कौन सी चीज़ के बारे में भी हमने बताया, बताइए जी बिल्कुल। अभी हमने किसके बारे में बताया था, हमने बताया था कि जो सी एनिमल्स होते हैं, ओशन एनिमल्स होते हैं, वो अलार्म्स देते हैं डिफरेंट टाइप के। Ants always move in straight line, जो चींटियाँ होती हैं हमेशा सीधी लाइन में चलेंगी, आप उनका पाथ भी डिविएट करेंगे तो भी वो एकदम से सीधी लाइन में ही चलेंगी। आज के लिए इतना ही काफ़ी है बच्चों। अपना name, roll number, class, section मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और इसको एकदम से गो थ्रू हो जाइए। मैंने ये WORKSHEET ऑलरेडी आपको पहले भी भेजी हुई थी और एकदम से इसको अच्छे से समझ लीजिए। इसका आधा पार्ट हम कल करेंगे, इस तरह से हम अपना रिवीजन करेंगे, ठीक है। तो आपका दस दिन में, मतलब हमारे पास पांच चैप्टर हैं और पांच हमारे पास WORKSHEET हैं, तो आधी आधी हमने WORKSHEET करी तो हमारे पास कितने दिन में, दस दिन में हमारा सिलेबस जो है एक अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। और आप कॉपरेट कीजिए, अपना नेम, रोल नंबर, क्लास लिखिएगा, अपना ध्यान रखिएगा, मास्क लगा के रखिए, सैनिटाइज़र का यूज़ करते जाइए अगर आप घर से बाहर जा रहे हैं तो। Okay, thank you class, thank you बच्चों।